Hello friends, कैसे हो आप सब। ये बताने के लिए कमेंट में जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखें। फ्रेंड्स, अगर आप भी प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रहे हैं तो ज़रूर अपने प्रेगनेंसी के symptoms को नोटिस करेंगे, तो उन्हीं में से एक प्रेगनेंसी का सिम्टम है जो आपको नोटिस करना है। फ्रेंड्स, ये जो प्रेगनेंसी का सिम्टम है ये पीरियड डेट के पहले ही, यानी पीरियड आने के 4 से 5 दिन पहले ही, अभी पीरियड को टाइम है, लेकिन पीरियड जैसा अगर आपको पीरियड जैसा क्रैम्प पेट में अजीब सा होने लगी, अजीब सा पेट में हो रहा है, फील हो रहा है, ऐसे लग रहा है कि समझो कि अभी पीरियड्स आ जाएंगे, तो फ्रेंड्स ये इम्प्लांटेशन के कारण ही हो रहा है। आपको इन दिनों में ऐसा लगेगा कि बस पीरियड आने वाले हैं, पीरियड आने जैसा लगेगा, लेकिन पीरियड नहीं आएंगे। लेकिन कई बार इस तरह फील होने के बावजूद भी पीरियड आ जाते हैं। अगर आपको पीरियड आने वाले होंगे तो ये पेन आपको पीरियड वाले दिन या फिर पीरियड आने के एक दिन पहले ही होता है, इससे पहले नहीं होता। लेकिन अब कुछ अलग अलग आपको लग रहा है, 4 से 5 दिन हो गए हैं आपको पेन होते हल्का हल्का, लेकिन आपको पहले ऐसा नहीं होता था। जब भी पीरियड आते थे एक दिन पहले पेन होता था या फिर उसी दिन होता था, लेकिन इस बार आपको जो पेन हो रहा है ये लगातार 4 से 5 दिनों से हो रहा है और बार बार लग रहा है कि पीरियड आएंगे, आने वाले हैं, या फिर आपको ऐसा लगता है लेकिन आ नहीं रहे हैं। बार बार ऐसा लग रहा है पीरियड नहीं आते हैं, एक दिन ऊपर हो गया है पीरियड भी मिस हो गए हैं, 2 दिन ऊपर हो गए हैं लेकिन पीरियड नहीं आए, देखते देखते पीरियड भी मिस हो गए, दिन भी ऊपर चढ़ गए हैं। तो बिना किसी कन्फ्यूज़न के समझ जाएं कि प्रेगनेंसी हो चुकी है और ये जो क्रैम्प्स हो रहे थे लगातार आपको, ये सिर्फ और सिर्फ प्रेगनेंसी के कारण थे, ये सब इम्प्लांटेशन के कारण हो रहा था, ना कि पीरियड के कारण। नेक्स्ट है आपका जो बेली बटन है उसके ऊपरी हिस्से यानी नाभि के ऊपर वाले हिस्से में और निचले हिस्से का कई बार क्या होता है कि वहाँ पर पेट फूला फूला सा लगने लगता है, भरा सा लगने लगता है, पेट पे भारीपन लगने लगता है। ये सिर्फ और सिर्फ प्रेगनेंसी के कारण होता है। कई बार प्रेग्नेंट होते ही क्या होता है, सबसे पहले progesterone hormone, oestrogen hormone, HCG hormone body में इंक्रीज होने लगते हैं। लेकिन इनमें से एक हार्मोन है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। ये जैसे ही बॉडी में इंक्रीज होता है तो इसका सबसे ज़्यादा अफेक्ट होता है आपके डाइजेशन सिस्टम पे। डाइजेस्टिव सिस्टम में ये क्या करता है, डाइजेशन के प्रोसेस को स्लो डाउन कर देता है, वहाँ का जो पाचन तंत्र है उसको कमज़ोर कर देता है। इस हार्मोन के कारण आपको क्या होता है, आपका पेट खराब होने लगता है, आप कुछ भी खाते हैं आपको पचता नहीं है, आपको गैस बन जाती है, या फिर आपको बार बार पॉटी के लिए जाना पड़ता है, लूज मोशन लग रहे हैं, या फिर एक बार खा रहे हैं तो बार बार पॉटी करने जाना पड़ रहा है। दिन में 3 से 4 बार आपको पॉटी, जहां आप एक बार जाते थे लेकिन अब 3 से 4 बार आपको पेट साफ करने के लिए जाना पड़ रहा है। ये सिर्फ और सिर्फ प्रेगनेंसी में बड़े हार्मोन प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के कारण आपके साथ ऐसा हो रहा है, क्योंकि डाइजेशन का सिस्टम जो है कमज़ोर हो जाता है, उसी के कारण कई बार आपको वॉमिटिंग जैसी शिकायत हो जाती है, क्योंकि पाचन तंत्र कमज़ोर हो गया है जिसके कारण खाना अच्छे से नहीं पचता है और इस तरह की शिकायत आपको होने लगती है। नेक्स्ट है, कई बार ये जो हल्का दर्द मैंने आपको बताया, इसके साथ कई बार कुछ महिलाओं को ब्लीडिंग भी होती है, हल्की सी स्पॉटिंग, हल्का सा दाग आपको देखने को मिलता है। कई बार हल्की स्पॉटिंग के बाद आपके पीरियड खुलकर आ जाते हैं तो आप समझें कि आपके पीरियड्स हैं, लेकिन कई बार हल्की सी स्पॉटिंग होने के एक दिन बाद भी, 2 दिन बाद भी आपके पीरियड्स खुलकर नहीं आए तो समझे कि ये जो आपको स्पॉटिंग हुई है, ये जो हल्का सा दाग आपको लगा है, ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग है। ये जब अंदर प्रेगनेंसी होती है तो इस तरह की हल्की सी स्पॉटिंग होती है, लेकिन कुछ महिलाओं का ऐसा नहीं है कि सब प्रेग्नेंट महिलाओं को हल्की सी स्पॉटिंग होती है, नहीं, 100 में से 25% महिलाओं को ही हल्की सी स्पॉटिंग होती है प्रेग्नेंट होने पर। अगर आपको हो रही है तो आप अच्छे से समझ सकते हैं कि आप जो है प्रेग्नेंट हो गए हैं, लेकिन ये स्पॉटिंग भी आपको पीरियड डेट के कुछ दिन पहले या फिर पीरियड डेट में ही होती है, जिससे भी आप कंफर्म हो जाते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स बस इस वीडियो में इतना ही, फिर मैं मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ। तब तक अपना खास ख्याल रखें। Thank you guys.